हेलो माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हो आप लोग? आई होप आप लोग सभी बहुत अच्छे होंगे। तो आज मैं एक रेसिपी लेके आई हूँ chilli potato. तो चलिए उसको बनाने के लिए देखते हैं क्या क्या करना पड़ता है। यहाँ तो मैंने आलू को अच्छे से कट करके रख लिया है पानी में, और यहाँ पे प्याज, कैप्सिकम जो कि मैंने काटा हुआ देख सकते हो, जैसे मैंने काटा उसी तरीके से आप लोग भी काट ले। और यहाँ पे अदरक लहसुन भी थोड़ा सा मैंने काटा है। और यहाँ यहाँ पे है रंग बिरंगे सॉसेस जो कि है chilli sauces, sandwich sauce, soya sauce, vinegar, यहाँ पे अदरक लहसुन का पेस्ट वगैरह सब कुछ है यहाँ पे। तो चलिए अब मैं आलू को क्या करूँगी, आलू को ऐसे निकाल लूँगी। उसके बाद यहाँ पे देख लो मैंने कितने अच्छे से आलू को कट किया, एकदम एक बराबर <laughs> जैसा। तो यहाँ पे मैंने आलू को निकाल लिया, इसमें मैं थोड़ा सा मिलाऊँगी। इसमें मैंने अच्छे से पानी को पहले ये कर लिया, उसके बाद मैं इसमें मिलाऊँगी अदरक लहसुन का पेस्ट, जो कि इसमें बहुत अच्छा टेस्ट आता है। इसमें थोड़ा सा दूँगी नमक, टेस्ट के अकॉर्डिंग, ज़्यादा नहीं कम नहीं, जैसा आप खाते हो वैसा दो। लाल मिर्च पाउडर कलर के लिए, और चिली सॉस दूँगी मैं थोड़ा सा, जिससे तीखा तीखा थोड़ा सा लगे, अच्छा लगे। ये मेरे से खुल नहीं रहा था <laughs> पता नहीं, तो फिर खुला, फिर मैंने डाला इसमें। फिर यहाँ पे मैं दूँगी थोड़ा सा काला मिर्च का पाउडर। फिर यहाँ पे मैं चिली सॉस देखो मैंने डाल दिया यहाँ पे। और यहाँ पे दूँगी मैंने कॉर्नफ्लावर जो की है तो वो डाल दूँगी, जिससे कि ये कुरकुरा सा होगा, जो कि बहुत टेस्टी लगता है। आलू अगर कुरकुर कुरकुर हो ना तो बहुत। और इसमें मैं ना थोड़ा सा मैदा भी डालूँगी। ये देखो सारा मेरा हाथ पर ही गिर गया था यहाँ पे। तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा इसमें मैदा भी डालूँगी। और मेरा हाथ का ना भी बहुत ज़्यादा ही कंडीशन ख़राब है, बहुत ज़्यादा दर्द रहता है हाथ में। आप लोग हाथ देख करके पता लग ही रहा होगा, बट काम करना है तो करना है, कितना दिन रेस्ट करना है, तो इसीलिए तो यहाँ पे मैं देख के डाल रही हूँ और इसको अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। मिक्स कर लूँगी, एकदम ड्राई करके इसको रखेंगे ना तभी ये बहुत अच्छा कुरकुरा सा होगा, नहीं तो ये कुरकुरा सा नहीं होगा अगर थोड़ा भी गीला रहा तो। यहाँ पे मैंने ड्राई, यहाँ पे मैंने तेल रख दिया है जो कि है रिफाइंड ऑयल। तो यहाँ पे मैं ये सारे को एकदम डीप फ्राई कर लूँगी और थोड़ा कम करके भी गैस को करूँगी, जिससे कि आलू अच्छे से ये हो जाए। तो यहाँ पे मैं अपना चेहरा नहीं दिखा रही हूँ क्योंकि मैंने पहन रखा है नाइटी, तो मुझे अच्छा नहीं लगता है नाइटी वगैरह में वीडियो में आना, तो इसीलिए मैं अपना चेहरा नहीं दिखा रही हूँ, बस हाथ ही हाथ है। तो यहाँ पे देख रहे हो तेल अच्छे से गर्म हो गया है और मैंने सारा आलू को इसमें डाल दूँगी। तो यहाँ पे एक बार मैं फ्राई कर लूँगी, नाइन्टी परसेंट फ्राई करूँगी, हंड्रेड परसेंट पूरा बिल्कुल फ्राई नहीं करूँगी, क्योंकि इसको फिर मैं जब मसाले में डालूँगी ना, जब मैं सॉस इसका बनाऊँगी तो फिर इसको फिर से एक बार मतलब डीप फ्राई करूँगी, एकदम गर्म करके ऑयल को, और डीप फ्राई करके फिर मैं डालूँगी। तो क्या होता है ना, क्रंची रहता है, इसलिए मैं ज़्यादा इसको फ्राई नहीं करूँगी अभी, नाइन्टी परसेंट फ्राई करके मैं निकाल लूँगी। तो देख सकते हो कलर कितना सुंदर आया है इसका। और सच्ची बता रही हूँ, मैं तो खा करके वीडियो बना रही हूँ ना, तो खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी बना था गाइस, सच्ची बता रहे।
तो यहाँ पे मेरा हो गया था सब फ्राई। अब मैं यहाँ पे फिर से कढ़ाई ले ली, उसमें मैंने प्याज और हरी मिर्च जो काट के रखे थे ना वो डाल दिए थे इसमें। फिर मैं अदरक लहसुन जो कूट के रखी थी वो भी डाल दी। यहाँ पे ये ग्रीन चिली है जो डाल दिया मैंने। यहाँ पे कैप्सिकम सबको एक साथ मैं मिला लूँगी अच्छे से। कैप्सिकम को थोड़ा सा मैं पकने दूँगी, नहीं तो कच्चा कच्चा रहता है। आप रेस्टोरेंट में खाओ ठीक है, बट घर में थोड़ा अच्छा नहीं लगता। फिर यहाँ पे मैंने देखा प्याज भी जो कट किया वो भी डाल दी। अब बारी आ गई सॉसेस की। तो यहाँ पे पहले मैं सबसे पहले विनेगर डाली और थोड़ा मिला ली विनेगर डाल के। फिर यहाँ पे मैं डालूँगी चिली सॉस, सोया सॉस, जो भी सॉस, सेनवा सॉस जो भी है, सारा सॉस को मिक्स करके, सोया सॉस, नमक, ये सब डाल करके अच्छे से इसको मैं भून लूँगी। इसका कलर उसके बाद आप लोग देखिएगा, सोया सॉस के बाद तो कलर ही मतलब पूरा ही अलग हो जाता है, बहुत ही अच्छा एक कलर आता है जो कि हाँ मतलब टेस्ट भी अच्छा सा आता है। सॉस वगैरह सब डाल के कुछ आप बनाओ ना तो बहुत मज़े वाला टेस्ट आता है। तो यहाँ पे मैंने डाल दिया ये सब। और आज ये जो मैं बना रही हूँ ये बबली और ईसू का फरमाइश था कि हम लोगों को खाना है, मुझे सोने भी नहीं दिया इन लोगों ने कि मुझे खाना है, बना दो बना दो करके, तो इसीलिए मैं बना रही हूँ, नहीं तो मुझे ये सब पसंद, वैसे मेरे को वैसे पसंद नहीं है। तो यहाँ पे मैंने डाल दिया। यहाँ पे मैंने आलू को फ्राई करके निकाल रही हूँ एक साइड से और एक साइड से डाल रही हूँ, जैसा आप लोग देख रहे हो। तो गाइज़ यहाँ पे आप लोग कलर देख सकते हो और मैं बता भी रही हूँ कितना अच्छा। तो गाइज़ वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा। बाय बाय। तो कलर तो देख ही सकते हो गाइज़, तो बाय।